नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel objective Center पर। जैसा कि यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे, हमारा ऑल इंडिया ट्रेड टेस्ट 2020 का ऑफिशियल पेपर है जो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट हुआ था। तो ये हमारा diesel mechanic यानी कि मैकेनिक डीजल का ऑफिशियल पीडीएफ है। तो इसमें किस तरह के क्वेश्चन पूछे गए थे पिछले वर्ष में, इस वीडियो में हम लोग कवर करेंगे। यहाँ पर देखिए, जो पिछले वर्ष आपके ट्रेड थ्योरी से पूछा गया था वह चालीस क्वेश्चन था। एम्प्लॉयबिलिटी स्किल से आपके बीस क्वेश्चन पूछे गए थे। वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस से बीस क्वेश्चन पूछे गए थे। टोटल यहाँ पर आपके अस्सी क्वेश्चन पूछे गए थे। ठीक, ये हो गया कि अब देखिए यहाँ पर हम लोग क्वेश्चन देखेंगे। दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को मैं बता दूँ, ये जो पेपर मिला है हमें ये एनसीवीटी द्वारा ही है। ठीक, बट इसमें क्या है कि ये जो आपको पेपर है ये पता नहीं किस भाषा में लिखा गया और इंग्लिश में है, लेकिन 40 क्वेश्चन के बाद जो 41 से और 80 के बीच जाएगा क्वेश्चन, वह आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषा में मिलेगा। तो सिर्फ और सिर्फ 40 क्वेश्चन आपको जो ये जो टेक्निकल वाला है आप इसे मैनेज कर लीजिए, इंग्लिश वाला ही समझ लीजिए। ठीक, तो इंग्लिश में हम आपको बता देंगे। बाकी जो 40 के बाद 41 से लेकर 80 तक क्वेश्चन रहेंगे वह आपके हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषा में उपलब्ध रहेंगे, क्योंकि हमें देखिए पेपर जल्दी मिल नहीं रहा था और जो मिला है वही है आपके सामने। तो हमें इसी भाषा में मिला है तो इसी भाषा में हम आपको बताएंगे। इंग्लिश आप समझ सकते हैं, आप इंग्लिश को मैनेज कर लीजिएगा। ठीक, बाकी ये जो नीचे भाषा लिखा कौन सी भाषा ये हमें भी नहीं पता। ठीक, तो ये हो गया। जैसे कि यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, which type of locking device use to shaft and similar part. तो कह रहा है कह रहा है कि shaft and similar part locking device के लिए यूज कौन सा किया जाता है। ठीक, तो यहाँ पर किया जाता है एक्सटर्नल सर्कलिप। ठीक, ये हो गया। Which type of locking device use on shaft and similar part, ये हो जाएगा आपका एक्सटर्नल सर्कलिप। अब देखिए दूसरा क्वेश्चन है यहाँ पर, इसे हम थोड़ा और जूम कर दें ताकि आप लोगों को अच्छे से दिख सके। यहाँ पर देखिए दूसरा क्वेश्चन है, what is the name of the key. Figure में ये जो की दिख रहा है इसका नाम क्या है। तो देखिए ये फिगर में जो की दिख रहा है इसका नाम है हालो सैडल की। तो यहाँ पर इसका ये आंसर करेक्ट हो जाएगा, हालो सैडल की। तीसरा क्वेश्चन है, which type of nut required to align the axle shaft hole and slot of the nut for locking. Locking के लिए नट के स्लॉट और शाफ्ट होल के एक्सिस को अलाइन करने के लिए किस प्रकार के नट की ज़रूरत पड़ती है, जिसके लिए पड़ता है कैसल नट की ज़रूरत पड़ती है। तो यहाँ पर इसका ए आंसर करेक्ट हो जाएगा, कैसल नट। देखिए यहाँ पर चौथा क्वेश्चन है, which key used for easy fixing and removing, यानी कि इजी फिक्सिंग यानी कि आसानी से फिक्सिंग और रिमूविंग के लिए कौन सा की यूज किया जाता है। तो देखिए आसानी से फिक्सिंग और रिमूविंग के लिए जो कुंजी यूज की जाती है वह कुंजी रहता है गिव हेड की। तो गिव हेड की यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। देखिए यहाँ पर पांचवा क्वेश्चन है, which is measured by ammeter in an electric circuit. एक इलेक्ट्रिक सर्किट में अमीटर के द्वारा किसे मापा जाता है? तो अमीटर द्वारा क्या मापा जाता है? करंट को मापा जाता है, आपको भी पता होगा। तो यहाँ पर इसका सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर छठा क्वेश्चन है, what is the name of the electrical measuring instrument. Figure में ये जो आपको इलेक्ट्रिकल मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट दिख रहा है इसका नाम क्या है? तो देखिए फिगर में ये जो इलेक्ट्रिकल मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट दिख रहा है यह आपका है मल्टीमीटर। तो मल्टीमीटर यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। सातवां question, what is the material of positive plate in the lead lead acid battery. Lead acid battery में जो पॉजिटिव प्लेट होता है उसका मटेरियल क्या होता है? तो उसका जो मटेरियल होता है वो रहता है लेड पराक्साइड। तो लेड पराक्साइड यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पर आपको दिक्कत नहीं आ रहा होगा, ये जो आपका इंग्लिश है हम आपको ट्रांसलेट भी कर दे रहे हैं, कोई दिक्कत ना हो। देखिए आठवां क्वेश्चन है, which is the semiconductor material. निम्न में से कौन सा अर्धचालक पदार्थ है? तो देखिए जो अर्धचालक पदार्थ है वो आपका जर्मेनियम और सिलिकॉन जो है ये आपका अर्धचालक पदार्थ है। ठीक, नौवां क्वेश्चन है यहाँ पर, which device is use to remove toxic waste. तो टॉक्सिक वेस्ट को रिमूव करने के लिए कौन सी डिवाइस यूज की जाती है? तो इसके लिए किया जाता है वैक्यूम क्लीनर। ठीक, तो टॉक्सिक वेस्ट को यानी कि जो विषैली होती हैं उनको रिमूव करने के लिए हम लोग वैक्यूम क्लीनर का यूज करते हैं। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। दसवां क्वेश्चन है, which is the motive of occupational health and safety. यानी कि ऑक्यूपेशनल हेल्थ एंड सेफ्टी का मोटिव क्या है या कौन सा है? तो ये होता है आपका रिड्यूसिंग एब्सेंटिज्म। ठीक, एब्सेंटिज्म, तो रिड्यूसिंग एब्सेंटिज्म यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ग्यारह number question, what is the quenching media of normalising. Normalising का जो क्विंचिंग मीडिया होता है वह क्या है? तो देखिए नॉर्मलाइजिंग का जो क्विंचिंग मीडिया होता है ये होता है आपका कि ओपन एयर यानी कि खुली हवा। अगला है बारह number question, which is protecting the eye from harmful rays of the electric arc welding. Electric arc arc welding में जो हानिकारक किरणें होती हैं उससे आँख की सुरक्षा के लिए हम लोग किसे पहनते हैं या यूज करते हैं? तो इसके लिए हम लोग करते हैं यूज वेल्डिंग हेलमेट स्क्रीन। तो वेल्डिंग हेलमेट स्क्रीन यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। देखिए तेरह नंबर क्वेश्चन है, which one is the heat treatment process. निम्न में से कौन सा एक ऊष्मा उपचार प्रक्रम है? तो ऊष्मा उपचार प्रक्रम जो है वह आपका अनीलिंग है। ठीक, तो यहाँ पर इसका डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। अगला है चालीस number question, which type of pump used in hydraulic jack. Hydraulic jack में किस प्रकार के पंप का प्रयोग किया जाता है? तो देखिए जो हाइड्रोलिक जैक होता है उसमें जो हम लोग पंप यूज करते हैं वो रहता है हमारा प्लंजर पंप। तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, प्लंजर पंप। पंद्रह नंबर का क्वेश्चन है, what is the direction of rotation of driven gear meshing in the external driving gear. यानी क्या यहाँ पर करें जो बाह्य ड्राइविंग गियर होता है उसमें ड्राइव जो ड्रिवन होता है उसके गियर मशीन का जो रोटेशन होता है उसका डायरेक्शन क्या होता है। ठीक, तो ये जो डायरेक्शन होता है वो आपका रहता है अपोजिट डायरेक्शन। कह रहे हैं यहाँ पर कि एक आपका रोटेशन ऑफ ड्रिवन है, एक पुल्ली ये है, ये आपका ड्राइव ड्रिवन है और ये आपका एक एक्सटर्नल है, ड्राइविंग गियर है, ये आपका ड्रिवन गियर है। तो एक अगर क्लॉकवाइज घूमेगा तो दूसरा एंटी क्लॉकवाइज घूमेगा, तो इसी को क्या कहते हैं, अपोजिट डायरेक्शन में घूमता है। यही इसका कहने का मतलब है। तो ये अपोजिट डायरेक्शन यहाँ पर सी आंसर करेक्ट होगा। देखिए सोलह नंबर का क्वेश्चन यहाँ पर कर है, which material used in outside micrometer anvil. Micrometer anvil का जो उसमें कौन सा मटेरियल यूज़ किया जाता है, तो जो आउटसाइड माइक्रोमीटर का एनविल होता है उसमें जो मटेरियल यूज़ किया जाता है वो रहता है कार्बाइड का। तो आउटसाइड माइक्रोमीटर का जो एनविल रहता है उसमें जो मटेरियल है वह कार्बाइड का रहता है। सत्रह नंबर क्वेश्चन है, which marking media use to mark in the finishing surface. Finished surface में मार्क के लिए हम लोग क्या यूज करते हैं, या मीडिया हम लोग मार्किंग मीडिया हम लोग क्या यूज करते हैं, तो इसके लिए यूज करते हैं प्रूसियन ब्लू। यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अट्ठारह number question, what is the use of bench vice. Bench vice का प्रयोग क्या है, तो देखिए बेंच वाइस का प्रयोग है कि to hold a work piece, एक वर्क पीस को पकड़ना। बेंच वाइस के द्वारा हम लोग वर्क पीस को पकड़ते हैं, यही इसका काम होता है बेंच वाइस का। अब देखिए उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, which increase in the torque in the steering system. Steering system में टार्क को कैसे बढ़ाया जाता है, तो देखिए टार्क को जो बढ़ाया जाता है वह गियर बॉक्स के द्वारा बढ़ाया जाता है। बीस number question, what is called the distance between TDC to BDC. TDC मतलब होता है आपका टॉप डेड सेंटर, बीडीसी मतलब होता है बॉटम डेड सेंटर। और टीडीसी और बीडीसी के बीच की जो दूरी होती है उसे क्या कहते हैं, तो इसे हम लोग बोलते हैं स्ट्रोक। तो आपको भी पता होगा कि इंजन जो होते हैं two stroke four stroke engine होते हैं। अब उसी में आ जाता है two stroke diesel engine, two stroke petrol engine, इस तरह से आपके क्लासीफाई होते रहते हैं। देखिए ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन है, how the piston stroke is defined as, यानी कि पिस्टन स्ट्रोक जो होता है इसको हम लोग कैसे डिफाइन करते हैं, तो इसे हम लोग डिफाइन करते हैं डबल द थ्रो. तो डबल द थ्रो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। बाईस नंबर क्वेश्चन है, which instrument is use to check the tappet clearance, यानी कि जो टैपेट क्लियरेंस होता है उसको हम लोग किस उपकरण की सहायता से चेक करते हैं, तो ये जो हम लोग चेक करते हैं वह फिलर गेज के द्वारा चेक करते हैं। अब देखिए तेईस नंबर का क्वेश्चन है, what is the name of the part mark as X. Figure में ये जो पार्ट एक्स वाला दिख रहा है इसका नाम क्या है, तो इसका नाम है क्रैंक आर्म। अब देखिए अगला क्वेश्चन है, ये तो हो गया कि ये जो फिगर में दिख रहा है एक्स वो क्या है, तो यह क्रैंक आर्म है, ऑप्शन नंबर भी यहाँ पर करेक्ट होगा। देखिए चौबीस नंबर का क्वेश्चन है, what is the material of piston ring, piston pins. देखिए जो पिस्टन पिन होता है उसमें जो मटेरियल यूज किया जाता है वह कौन सा मटेरियल होता है, तो देखिए ये जो मटेरियल रहता है वो रहता है निकिल क्रोमियम स्टील का।
ठीक, तो पिस्टन पिन का मटेरियल क्या है, nickel chromium steel. 25 number question है, what is the measuring instrument use to find the diameter of piston. जो पिस्टन का डायमीटर है, ठीक, उसको मापने के लिए हम लोग किस उपकरण का यूज करते हैं। तो देखिए पिस्टन के डायमीटर को मापने के लिए हम जो इंस्ट्रूमेंट या उपकरण यूज करते हैं वह रहता है आउटसाइड माइक्रोमीटर। यहाँ पर इसका सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। 26 नंबर का क्वेश्चन है, what is the material of cylinder block. Cylinder block जो होता है उसका पदार्थ या उसका मटेरियल क्या होता है। ये मटेरियल रहता है कास्ट आयरन। तो सिलेंडर ब्लॉक बनाया जाता है कास्ट आयरन यानी कि ढलवा लोहे का बनाया जाता है। 27 नंबर क्वेश्चन है, what type of bearing fitted in the connecting rod big end. ठीक, तो कह रहा है what type of bearing fitted in the connecting rod big end. जो कनेक्टिंग रॉड का बिग एंड यानी कि बड़ा सिरा होता है उसमें हम लोग कौन सा बियरिंग फिट करते हैं, किस प्रकार के बियरिंग को फिट करते हैं। तो हम यूज करते हैं shell bearing. Option number D यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। 28 number question, in which type of cooling system rate of cooling is very low. कह रहा है किस प्रकार के कूलिंग सिस्टम में जो कूलिंग रेट होता है वह बहुत कम होता है, यानी कि वेरी लो होता है। तो ये होता है हमारा थर्मोसाइफन सिस्टम। ठीक, तो थर्मोसाइफन सिस्टम यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब देखिए यहाँ पर 29 नंबर का क्वेश्चन है, which device suck oil from oil sump. यानी कि ऑयल सक जो डिवाइस होती है जो ऑयल सम्प से करती है वो क्या है। तो which device suck oil from oil sump. तो ऑयल सम्प से जो ऑयल को सक करती है वह कौन सी होती है, तो वो रहता है हमारा पंप। पंप क्या करता है कि जो ऑयल सम्प रहता है उससे ऑयल को सक करती है, ठीक, यानी कि खींचती है। 30 नंबर क्वेश्चन है, how the water pump get drive in pump circulation cooling system. तो पंप सर्कुलेशन कूलिंग सिस्टम में कह रहा है कि वाटर पंप गेट ड्राइव, तो ये कैसे होगा, तो ये होता है आपका बेल्ट के द्वारा होता है। ठीक, तो जो वाटर पंप को हम लोग चलाते हैं सर्कुलेशन कूलिंग सिस्टम में वो बाई बेल्ट के द्वारा चलता है। देखिए 31 नंबर क्वेश्चन है, what is the material generally used for manufacturing inlet manifold. जो इनलेट मैनिफोल्ड होता है उसके मैन्युफैक्चरिंग के लिए हम लोग जनरली कौन सा मटेरियल यूज करते हैं, तो इसके लिए हम लोग यूज करते हैं एल्युमिनियम एलॉय। तो जो इनलेट मैनिफोल्ड रहता है वह एल्युमिनियम एलॉय का बनाया जाता है। देखिए 32 नंबर का question, what is the name of the nozzle. Figure में ये जो नोजल दिख रहा है इसका नाम क्या है, तो देखिए फिगर में जो नोजल दिख रहा है इसका नाम है पिंटल नोजल। तो पिंटल नोजल यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। 33 नंबर क्वेश्चन है, which fuels related with cetane number. Cetane number से कौन सा है? तो देखिए सीटेन नंबर से आपका जो रिलेटेड रहता है वो करता है आपका डीजल से। तो सीटेन नंबर जो होता है ये आपका डीजल से रहता है, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। ठीक, तो यहाँ पर इसका तैंतीस का बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। देखिए चौंतीस नंबर का क्वेश्चन है, in C R D I engine fuel system where the excessive fuel return, तो ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा return to the fuel tank. अब देखिए यहाँ पर पैंतीस नंबर क्वेश्चन है, where the air starting system is used. Air starting system हम लोग कहाँ पर यूज करते हैं? तो यूज करते हैं मरीन में। छत्तीस नंबर का क्वेश्चन है, which system and accumulator is used, यानी कि कौन से सिस्टम में हम लोग एक अकुमुलेटर यूज करते हैं, तो वह स्टार्टिंग सिस्टम में हम लोग अकुमुलेटर यूज करते हैं। सैंतीस नंबर क्वेश्चन है, which is the hydrocarbon emission released directly from engine to the atmosphere. क्या रहा है, which is the hydrocarbon emission released by directly from engine to the atmosphere. तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा कि crank case and exhaust system. देखिए अड़तीस नंबर क्वेश्चन है, where the positive crank case ventilation fitted, यानी कि जो पॉजिटिव क्रैंक केस वेंटिलाइजेशन कहाँ पर फिट होता है, ये रहता है आपका engine breath and air cleaner में। थर्टी नाइन नंबर का क्वेश्चन है, which part prevent back flow of current in alternator. Alternator में करंट के जो होता है बैक फ्लो, उससे प्रिवेंट यानी कि कौन सा पार्ट सुरक्षा करता है, तो ये करता है आपका रेक्टिफायर डायोड। देखिए चालीस नंबर क्वेश्चन है, what is the name part mark as X. Figure में ये जो साइन दिख रहा है इसका नाम क्या है, जो यक्स वाला पार्ट है, तो ये है आपका प्लंजर। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, प्लंजर। अब दोस्तों यहाँ पर इकतालीस नंबर क्वेश्चन है, व्हाट आर फंडामेंटल यूनिट्स, यानी कि इनमें से मूलभूत इकाइयाँ कौन सी हैं। तो देखिए इनमें से जो मूलभूत इकाइयाँ हैं वह है लेंथ, मास और टाइम, यानी कि लंबाई, द्रव्यमान और समय, ये सब क्या है, एम के एस प्रणाली के जो है मूलभूत इकाइयाँ हैं। ठीक, forty seven sorry forty two number question है, what denotes letter capital M in M K S system. M K S system में जो होता है उसमें कैपिटल एम क्या बताता है, तो यह बताता है मीटर को, के बताता है किलोग्राम को, एस बताता है सेकेंड को। Forty three number question, what is the product of zero point zero zero three into zero point five, zero दशमलव जीरो जीरो तीन गुणे जीरो दशमलव पाँच का गुणनफल क्या होगा, तो देखिए पाँच तीन पंद्रह, चार अंक पे दशमलव लगेगा, ऑप्शन नंबर भी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। फोर्टी फोर नंबर का क्वेश्चन है, convert zero point four five six decimal fraction into percentage, zero दशमलव चार पाँच छः दशमलव भिन्न को प्रतिशत में बदलिए, तो यहाँ पर हंड्रेड का गुणा करेंगे तो फोर्टी फाइव पॉइंट सिक्स आ जाएगा। अब देखिए फोर्टी फाइव नंबर का क्वेश्चन है, यहाँ पर कि which metal contains iron as a major content, इनमें से किस धातु में प्रमुख सामग्री के रूप में लोहा होता है? तो नाम से यह स्पष्ट है कि फेरस मटेरियल में आपका लोहा होगा। 46 नंबर क्वेश्चन है, which mechanical property of a metal offers resist to elastic deformation in the cutting tool, यानी कि धातु की कौन सा यांत्रिक गुण एक काटने के उपकरण में लोचदार विरूपण के लिए प्रतिरोध प्रदान करती है? तो यह रहता है हमारा हार्डनेस यानी कि कठोरता। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। देखिए 47 नंबर का क्वेश्चन है, which alloy steel is using for make precise instrument, किस मिश्र इस्पात का उपयोग कीमती उपकरण बनाने के लिए किया जाता है? ये किया जाता है इनवार स्टील का प्रयोग किया जाता है कीमती उपकरण बनाने के लिए। 48 नंबर क्वेश्चन है, what is called mass per unit volume of a substance, किसी पदार्थ के द्रव्यमान प्रति इकाई आयतन को क्या कहा जाता है? तो आपको भी पता कोई घनत्व इक्वल टू होता है द्रव्यमान बटा आयतन। अब देखिए उनचास नंबर क्वेश्चन है, what is called if a body passes only magnitude और साइज एलोन, जिस धातु में परिमाण या साइज होता है उससे क्या कहते हैं? तो इसे हम लोग बोलते हैं स्केलर क्वांटिटी, यानी कि जिसमें परिमाण होता है सिर्फ या साइज होता है उसे हम लोग स्केलर क्वांटिटी, और जिसमें सदिश और सदिश राशि उसे कहते हैं जिसमें परिणाम और दिशा दोनों होता है। तो यहाँ पर देखिए पचास number question, what is the value for specific heat of water, यानी कि पानी की जो विशिष्ट ऊष्मा है उसका मान क्या होता है? तो देखिए जो पानी की विशिष्ट ऊष्मा होती है वह एक होती है, ठीक। देखिए 51 नंबर क्वेश्चन है, what is the boiling point of water in Fahrenheit scale, Fahrenheit scale में पानी का क्वथनांक कितना होता है? तो देखिए फ़ारेनहाइट स्केल में जो पानी का क्वथनांक होता है वह 212 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है। अब देखिए 52 नंबर क्वेश्चन है, calculate the amount of heat required to raise the temperature of 85.5 gram of sand from 20 degree Celsius to 35 degree Celsius, specific heat of sand equal to 0.1 दिया है। यानी कि कह रहे हैं यहाँ पर 20 डिग्री सेल्सियस से 35 डिग्री सेल्सियस तक पचासी दशमलव पाँच ग्राम रेत इक्वल टू दशमलव एक ग्राम तापमान बढ़ाने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा क्या होगी? तो यह होगा एक सौ अट्ठाईस दशमलव दो पाँच जूल। 53 नंबर क्वेश्चन है, what is the unit of current, धारा की इकाई क्या है? तो देखिए धारा हम लोग एम्पियर्स में मापते हैं। अब देखिए 54 नंबर क्वेश्चन है, which is very good conductor, यानी कि सबसे अच्छा चालक कौन सा है? तो जो सबसे अच्छा चालक होता है वह हमारा कॉपर होता है। अब यहाँ पर 55 नंबर का क्वेश्चन है, what is the resistance of an electric iron if the rating of electric iron is two two zero volt and five double zero watt, यानी कि यदि एक इलेक्ट्रिक आयरन की रेटिंग 220 वोल्ट और 500 वाट्स है तो इसका प्रतिरोध कितना होगा? ये होगा छियानवे दशमलव आठ ohm. Option number C correct हो जाएगा। 56 नंबर क्वेश्चन है, what is the side of a square whose area is six two five M M square, एक वर्ग की भुजा क्या होगा जिसका क्षेत्रफल छः सौ पच्चीस एम एम स्क्वायर है? तो आपको भी पता होगा कि जो वर्ग की भुजा होती है वह ए स्क्वायर होता है, सॉरी ए ए होता है, और जो क्षेत्रफल होता है वह ए स्क्वायर होता है, और ए स्क्वायर का मान दिया है 625, तो इसका भुजा यानी कि अंडर रूट 625 करेंगे तो ये हमारा 25 आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी।
57 नंबर क्वेश्चन है, what is the perimeter of scalene triangle having side of 40 M M, twenty M M and twenty eight M M. उस विषमभुज त्रिकोण का परिमाप क्या होगा जिसकी भुजा का माप 40, 20 और 28 एम एम है। तो आपको भी पता होगा जो त्रिभुज होता है उसका परिमाप होता है कि तीनों भुजाओं का योग, तीनों भुजाओं का योग करेंगे तो 40, 20 और 28 ये आपका हो जाएगा 88 एम एम। अब देखिए 58 number question, what is the name of find sorry what is the name of fixed or supporting point of a lever. Lever के फिक्स एवं सपोर्टिंग पॉइंट का नाम क्या है? तो यह है आपका फलक्रम। अब देखिए यहाँ पर 59 नंबर का क्वेश्चन है, which is example for first order lever. जो फर्स्ट ऑर्डर लीवर होता है उसका उदाहरण कौन सा है? तो ये उदाहरण a pair of scissors, scissors का एक पेयर। 60 नंबर क्वेश्चन है, what is the value of theta if sine theta equal to under root three by two. तो साइन कितने अंश का मान under root three by two होता है? तो साइन 60 अंश का मान under root three by two होता है। इकसठ नंबर क्वेश्चन है, after receiving interview call what is the next step. साक्षात्कार कॉल प्राप्त करने के बाद अगला कदम क्या होता है? तो ये अगला कदम होता है अपीयर एट द इंटरव्यू, साक्षात्कार में जाएं। 62 नंबर क्वेश्चन है, which one is not a vowel, कौन सा स्वर नहीं है? तो आपको भी पता होगा कि ए ई आई ओ यू जो होते हैं आपके स्वर होते हैं, जो एफ होता है आपका व्यंजन होता है। अब देखिए यहाँ पर 63 नंबर का क्वेश्चन है, word that is pronounced to the same as another word but different in meaning is called. वह शब्द जो किसी दूसरे शब्द के समान होता है लेकिन अर्थ में भिन्न होता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं? होमोफोन्स। तो होमोफोन यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा option number A. 64 number question है, an illegal activity committed on the internet is called. Internet पर की गई एक अवैध गतिविधि को क्या कहा जाता है? इसे कहा जाता है साइबर क्राइम। तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, साइबर क्राइम। 65 नंबर का क्वेश्चन है, for short distance which network type should be used. छोटी दूरी के लिए किस नेटवर्क प्रकार का उपयोग किया जाना चाहिए? तो इसके लिए किया जाता है लान, यानी कि local area network. 66 number question है, in which orientation the text is printed length wise. किस ओरिएंटेशन अभिविन्यास में टेक्स्ट को लंबाई वार प्रिंट किया जाता है? तो यह किया जाता है पोर्ट्रेट मोड में। अब देखिए यहाँ पर 67 नंबर क्वेश्चन है, the expansion of W A N is. W A N का फुल फॉर्म क्या है? तो वाइड एरिया नेटवर्क होता है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। 68 नंबर क्वेश्चन है, dedication to a particular work is called. किसी विशेष कार्य के लिए समर्पण को क्या कहा जाता है? तो इसे कहा जाता है कमिटमेंट। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए 69 नंबर क्वेश्चन है, गोल्स आर कैटेगराइज्ड एज. लक्ष्यों को किसके रूप में वर्गीकृत किया गया है? तो देखिए जो लक्ष्य होते हैं वह आपके शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म के रूप में होते हैं, यानी कि अल्पकालिक और दीर्घकालिक के रूप में। 70 नंबर क्वेश्चन है, which one is considered to be a poor communication. किसको पुअर कम्युनिकेशन माना जाता है? तो देखिए जो पुअर कम्युनिकेशन माना जाता है मैसेज इज एम्बिगियस, यानी कि संदेश का अस्पष्ट होना। 71 नंबर क्वेश्चन है, money invested in purchasing of raw material, payment of wage and salaries, rental, electricity etc comes under. कच्चे माल की खरीदारी, मजदूरी और वेतन, किराए, बिजली आदि के भुगतान में निवेश किया गया पैसा किसके अंतर्गत आता है? यह आता है कैपिटल इनकम, यानी कि पूंजीगत आय के अंत, सॉरी यहाँ पर वर्किंग कैपिटल यानी कि कार्यशील पूंजी के अंतर्गत आता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। वर्किंग कैपिटल कार्यशील पूंजी, कच्चे माल की खरीदारी, मजदूरी और वेतन, किराए, बिजली आदि के भुगतान में निवेश किया गया पैसा वर्किंग कैपिटल यानी कि कार्यशील पूंजी के अंतर्गत आता है। बहत्तर नंबर क्वेश्चन है, which approach is use to gain access to foreign market and quickly promote an organisation interest. विदेशी बाजारों तक पहुंच प्राप्त करने और संगठनों के हित को जल्दी बढ़ावा देने के लिए दृष्टिकोण का उपयोग किया जाता है। तो इसके लिए किया जाए ज्वाइंट वेंचर यानी कि संयुक्त उद्यम का प्रयोग किया जाता है। The expansion of ATM is, ATM का फुल फॉर्म क्या है? देखिए जो एटीएम का फुल फॉर्म होता है ऑटोमेटेड टेलर मशीन होता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। चौथा नंबर क्वेश्चन है, which one of these document is not acceptable for fulfilment of KYC norm. KYC मापदंडों को पूरा करने के लिए इनमें से कौन सा दस्तावेज स्वीकार नहीं होता है? तो वह हमारा रहता है इनकम सर्टिफिकेट, यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। चौथा नंबर क्वेश्चन है, at what decibel sound becomes hazard noise pollution. किस डेसिबल पर ध्वनि खतरनाक ध्वनि प्रदूषण बन जाती है? तो 80 डेसिबल से ऊपर की जो ध्वनियाँ होती हैं वह ध्वनि प्रदूषण के अंतर्गत आती हैं। छिहत्तर नंबर क्वेश्चन है, vibration and radiation comes under, कंपन और विकिरण किसके अंतर्गत आते हैं? तो ये आते हैं आपके फिजिकल हैजर्ड के अंतर्गत। सतहत्तर number question, under factory act the worker weekly hours should not exceed more than. Factory act के तहत साप्ताहिक रूप से काम करने वाले कर्मचारी किससे अधिक नहीं होना चाहिए? तो 48 आवर से अधिक नहीं होना चाहिए। अठहत्तर नंबर क्वेश्चन है, which one of the following is an air pollution. निम्न में से कौन सा वायु प्रदूषक है? तो, तो कार्बन मोनोऑक्साइड जो सीओ होता है ये हमारा पोल्यूशन होता है, एयर पोल्यूशन। अब देखिए total number of popular quantity tools are, लोकप्रिय गुणवत्ता उपकरणों की कुल संख्या कितनी होती है? तो यह सात होती है। अगला है, which formula is correct for quantify the quality. कौन सा फार्मूला सही है? तो P equal to P by Q, option number A यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जो कि DIESEL Mechanic या Mechanic Diesel के आपके क्वेश्चन थे जो कि प्रीवियस ईयर में पूछे गए थे। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को जरूर लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.